नमस्कार जोहार, मैं हूं नितेश कुमार और आप देख रहे हैं Sach bol. हजारीबाग जिला के बरही प्रखंड में स्थित रियाडा प्रक्षेत्र में संचालित पवन पुत्र स्टील प्लांट में फर्नेस में ब्लास्ट होने से दो मजदूरों की मृत्यु हो गई एवं छह मजदूर घायल हो गए। सभी घायल मरीजों को रांची के रिम्स अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। घटना की सूचना पाकर बरही थाना प्रभारी चंद्रशेखर कुमार एवं उप विकास आयुक्त श्रीमती प्रेरणा दीक्षित घटनास्थल पर पहुंचकर घटना का जायजा लिया। वहीं बरही के पूर्व विधायक श्री मनोज कुमार यादव ने घटना को अत्यंत ही पीड़ादायक बताया और कंपनी को सुरक्षा के मानकों पर विशेष ध्यान देने की नसीहत भी दी। वहीं घायल मरीजों को समुचित इलाज और मृतकों के परिजनों को उचित मुआवजा देने की मांग की। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विभिन्न जिलों में उम्र कैद की सजा काट रहे उनचालीस कैदियों को रिहा करने का फैसला किया है। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना में आ रही तकनीकी समस्याओं को लेकर उच्च एवं वरीय पदाधिकारियों के साथ बैठक कर योजना लाभुकों को फॉर्म भरने में आ रही कठिनाइयों को जल्द से जल्द ठीक करने का आदेश दिया एवं 10 से 15 अगस्त तक फॉर्म भरने की तारीख को बढ़ा दी गई है। आगामी 13 अगस्त को प्रखंड मुख्यालय के समीप आयोजित भाजपा के एक दिवसीय धरना प्रदर्शन को लेकर भाजपा कार्यालय में बैठक आयोजित की गई, जिसमें बालू के मूल्यों में अप्रत्याशित वृद्धि के विरोध में 13 अगस्त को भाजपा का एक दिवसीय धरना प्रदर्शन होगी। बैठक में मुख्य रूप से बरही के पूर्व विधायक श्री मनोज कुमार यादव उपस्थित रहे।